हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का 555 Shakti चैनल में। ड्यूरिंग सेपरेशन डीएम के एक्सपीरियंसेस क्या होते हैं, डीएफ को लेके उनके एक्सपीरियंसेस और इग्नोरेंस का रीज़न क्या होता है, उनकी लाइफ के अपने क्या प्रॉब्लम्स होते हैं, उनके अपने क्या इश्यूज होते हैं रन करने का इस जर्नी से या डीएफ से रन करने का, उन्हीं कुछ चीज़ों पे आज बात करेंगे। ये वीडियो सिर्फ ट्रू ट्विन फ्लेम के लिए ही वैलिड है, जो ट्रूली ट्विन फ्लेम जर्नी में है, जो उनके ट्रू डीएम है, ये उनकी फीलिंग है और वही इसको फेस करते हैं और इससे बाहर भी आते हैं। आपने ऐसा बहुत सुना होगा कि फियर होता है, ईगो होता है, फैमिली इश्यूज होता है, बहुत मटेरियलिस्टिक होते हैं, ये सारा तो आपने सुना है, लेकिन मैं उससे हटके, उससे हटके क्या, उससे उसका थोड़ा सा डीप में उनकी क्या फीलिंग होती है वो सब आपको बताने वाली हूँ अपने एक्सपीरियंसेस से भी, और जिन लोगों का यूनियन हो चुका है उनके जो भी उन्होंने एक्सपीरियंस शेयर किए हैं उनके एक्सपीरियंस से भी उनके डीएम की एनर्जी मैं आपको बता रही हूँ कि वो क्या फील करते हैं सेपरेशन के दौरान और क्या-क्या प्रॉब्लम्स का सामना करते हैं और कैसे हील होकर के क्लियर करते हैं सारी चीज़ें। होप कि ये वीडियो आपकी जर्नी में आपकी हेल्प करेगा। तो जितने भी डीएम होते हैं सभी के अंदर, कितने भी बाहर से डिस्टॉर्टेड दिखे, लेकिन सभी के अंदर एक प्योर एनर्जी भी होती है, एक प्योर पार्ट भी होता है, उनका एक इनर चाइल्ड होता है जो कि बहुत प्योर होता है, उनका एक हायर सेल्फ होता है जो कि बहुत प्योर होता है, और उनके खुद के अंदर एक ऐसी एनर्जी होती है, एक ऐसा लाइफ वो जी चुके होते हैं जो कि एक प्योरिटी में जिए होते हैं। तो उनकी जर्नी भी टफ होती है और जैसे जैसे वो बड़े होते हैं, उनका चाइल्डहुड ट्रोमा, उनके डिसफंक्शनल फैमिलीज़ और बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से, या धीरे धीरे जैसे वो आगे बढ़ते हैं हार्ट ब्रेक की वजह से, या फिर सोसाइटी का जो सिस्टम है कि लड़कों को बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी जाती है, उनसे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस रखी जाती है, या उनके इमोशनल साइड को एक्सेप्ट नहीं किया जाता है, उनको बहुत रूड एंड टफ पर्सनालिटी के तौर पे एक्सेप्ट किया जाता है। तो जो भी समाज सोसाइटी का बिलीफ सिस्टम है, इन सब का असर डीएम एनर्जी पे भी पड़ता है और वो अपने आप का जो ट्रू सेल्फ है उसको कहीं ना कहीं सप्रेस करते जाते हैं। अपना जो इमोशनल साइड है, एक्सप्रेसिव साइड है, वो कहीं ना कहीं सप्रेस करते जाते हैं। सोसाइटी के अनुसार जैसा एक मैस्कुलिन एनर्जी को होना चाहिए, जो वो बाहर से सीखते हैं, वैसा होने का कोशिश करते हैं, और अगर वो वैसे नहीं हो पाते तो खुद को क्रिटिसाइज़ करते हैं, खुद को परफेक्ट नहीं समझते हैं। तो फिर धीरे धीरे वो अपनी ट्रू सेल्फ को साइड करके, अपनी खुद की फीलिंग को साइड करके, अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग या सोसाइटी के अकॉर्डिंग, आसपास के फ्रेंड्स, लोगों के अकॉर्डिंग बिहेव करने लग जाते हैं, उनको खुश करने के लिए, उनको दिखाने के लिए, है ना, कि उसमें उनको एक वैलिडेशन मिल जाए कि वो जो कर रहे हैं सही कर रहे हैं और वो एक मैस्कुलिन एनर्जी है और वो एक अच्छे इंसान हैं। लोगों की नज़रों में अच्छा बनने की कोशिश।
ध्यान दीजिए कि ये फेमिनिन एनर्जी को इतना ज़्यादा टेंशन नहीं होती है कि समाज में उनकी रिस्पेक्ट हो, लेकिन मैस्कुलिन एनर्जी के ऊपर ये बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है कि एक समाज, सोसाइटी जिसमें वो रहते हैं उसमें उनकी रिस्पेक्ट हो। ये बचपन से ही उनको सिखाया जाता है और बचपन से उनको उसी सोसाइटी में रहना है, इसीलिए वो बहुत ज़्यादा कॉन्शियस रहते हैं फैमिली और सोसाइटी को लेकर के। लेकिन अब जब अवेकनिंग होती है ना, तो जिस तरीके से डीएफ को ट्रिगर होता है, उनके इश्यूज़ को लेकर के ट्रिगर होता है और उसको हील करने बोला जाता है। डीएफ अपने अपने इश्यूज़ देखती हैं, अपनी फेमिनिन एनर्जी देखती हैं, अपनी डिस्टॉर्टेड फेमिनिन एनर्जी, उनका ओवर केयरिंग बिहेवियर, उनका ओवर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना या सेल्फ लव नहीं करना, इसी तरीके से डीएम को भी ट्रिगर मिलता है उनके अपने एरियाज़ में, जहाँ वो अपने ट्रू सेल्फ को पीछे छोड़ आए, ट्रू सेल्फ को सप्रेस कर दिया, अपने एक्सप्रेसिव सेल्फ को, लविंग सेल्फ को, जहाँ वो अपने साथ हैप्पी फील कर सकते थे, जहाँ वो ऐसे प्रेशर में ना रहें कि दूसरे क्या कहेंगे, दूसरे क्या सोचेंगे, दूसरे के अकॉर्डिंग मैं करूँ, दूसरों को खुश करने के लिए मैं करूँ, तो वो ऐसा हमेशा सोचते रहते हैं। और आपको पता भी नहीं है कि ये ऐसा सोचने की वजह से एक मैस्कुलिन एनर्जी अपनी कितनी सारी खुशियों को सेक्रीफाइस कर देते हैं। बहुत सारी चीज़ों में वो हैप्पी रह सकते थे, लेकिन क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से फैमिली, सोसाइटी, हर एक चीज़ को मैनेज करते करते वो खुद को कहीं ना कहीं खो देते हैं और अपने आप को सेक्रीफाइस कर देते हैं, अपना ट्रू सेल्फ जो उनकी खुद की खुशियां हैं वो सेक्रीफाइस करते जाते हैं। लेकिन जब उनकी अवेकनिंग होती है तो यूनिवर्स उनको इन्हीं चीज़ों पे ट्रिगर करता है, क्योंकि यूनिवर्स ये चाहते हैं कि हर एक इंसान अपने ट्रू सेल्फ में ही रहे, अपने प्योर सेल्फ में ही रहे। और जैसे एक डीएफ को हील करने के लिए डीएम की ज़रूरत पड़ती है, यूनिवर्स डीएम का यूज़ करते हैं डीएफ को हील करने के लिए, इसी तरीके से डीएफ का भी यूज़ किया जाता है डीएम की लाइफ को हील करने के लिए। डीएम को भी हील करने के लिए डीएफ के लव, केयर, सपोर्ट और जो डीएफ को जिस तरीके से डीएम के सामने प्रेजेंट किया जाता है, इसका बहुत बड़ा योगदान है डीएम की हीलिंग में। और इसके लिए कभी मिलना, कभी सेपरेशन में जाना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बाहर वालों को तो ऐसा लगता होगा कि ये ट्विन फ्लेम जर्नी कोई लव वाली जर्नी है, लेकिन उनको पता ही नहीं है कि इसमें मिलना बहुत कम होता है और सेपरेशन बहुत ज़्यादा होता है। सेपरेशन क्यों होता है? ये डेफिनेटली ट्विन फ्लेम की लाइफ में आता ही आता है सेपरेशन, और सेपरेशन ज़रूरी है डीएम और डीएफ दोनों की हीलिंग के लिए, क्योंकि उसी दौरान वो थिंक करते हैं, सोचते हैं। तो सेपरेशन के दौरान डीएम की फीलिंग्स क्या होती है, इतना मैंने आपको समझा दिया, अब आपको उनकी फीलिंग समझाना इजी हो जाएगा। तो सेपरेशन के दौरान डीएम की भी फीलिंग बिल्कुल डीएफ जैसी ही डेस्परेट होती है।
डीएफ जैसे ही इमोशनल कनेक्शन फील होता है, डेस्परेट एनर्जी फील होती है, लविंग एनर्जी फील होती है, सेक्सुअल एनर्जी फील होती है, इमोशनल पुल एक दूसरे की तरफ बहुत ज़्यादा फील होता है, ये सब सच है। और ट्रू लव भी जो होता है नेचुरली फील होता है उन्हें भी। अंतर सिर्फ इतना ही है कि डीएफ बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव होती है नेचुरली और डीएम एक्सप्रेसिव नहीं होते हैं नेचुरली। जो उनके सोसाइटी का बिलीफ सिस्टम, जैसे उनकी परवरिश हुई, जैसे वो बन गए हैं, उसके अनुसार नेचुरली वो एक्सप्रेसिव नहीं होते हैं और उसी को उनको बैलेंस करके एक्सप्रेसिव होना होता है। जेन्युइन अपने हार्ट की फीलिंग को फील करते हुए एक्सप्रेस करना सीखना होता है। सिर्फ डीएफ से नहीं, अपने लाइफ के बाकी एरियाज़ में भी वो एक्सप्रेसिव नहीं होते हैं, तो, तो वहाँ भी उन्हें एक्सप्रेस करना सीखना पड़ता है। इसीलिए जो twinflames का जो लव होता है वो कभी भी वन साइडेड नहीं होता, वो हमेशा दोनों साइड से सेम होता है। तो डीएम के इग्नोर करने का रीज़न क्या होता है, क्यों वो डीएफ को इग्नोर करते हैं? तो आपने अभी तक के पूरे वीडियो से ये जाना कि उनके खुद के इश्यूज़ होते हैं, वो खुद एक्सप्रेस नहीं कर पाते, उनके लाइफ के खुद फियर इश्यूज़ होते हैं और बहुत सारी जगह डीएफ उनकी वीकनेसेस को ट्रिगर करती है। कुछ क्वालिटीज़ जो उनके अंदर नहीं होती वो डीएफ के अंदर बहुत ज़्यादा होती है, तो डीएफ को देख देख करके वो ट्रिगर हो जाते हैं। तो कहीं कहीं उनको उनकी वीकनेसेस भी मिरर होती है, जिससे कि वो डरते हैं, बचना चाहते हैं, अपने आप को लो वाइब्रेशन में नहीं ले जाना चाहते, तो सीधा वो डीएफ से रन करने लग जाते हैं। जहाँ पे डीएफ ने उनकी वीकनेसेस को ट्रिगर किया वो रन करने लग जाते हैं। ऐसे में डीएफ क्या करे, क्या उनकी वीकनेसेस को ट्रिगर करना बंद कर दे? नहीं, आप नेचुरली ऐसा कर ही नहीं पाएंगे। आपसे नेचुरली यूनिवर्स वही चीज़ करवा देंगे जो कि जाके उनको ट्रिगर कर देगी, क्योंकि यूनिवर्स सिर्फ आपको हील नहीं कर रहे हैं, डीएम के ज़रिए सिर्फ आपको ही ट्रिगर या मिरर नहीं दिखा रहे हैं, आपके ज़रिए उन्हें भी मिरर दिखाया जा रहा है। तो कभी-कभी आप कोई चीज़ नहीं भी करना चाह रहे होते हैं, अपने डीएम को नहीं भी बोलना चाह रहे होते हैं, फिर भी आपको अंदर से ऐसा पुश आता है कि नहीं बोल दूँ, बहुत हो गया डीएम का ये बिहेवियर अब बर्दाश्त नहीं हो रहा, यहाँ पे मुझे बोलना ही चाहिए। ऐसी सिचुएशन में आपको बोल देना चाहिए, क्योंकि जितना ही आप खुद को कंट्रोल करेंगे, डीएम को खोने से डरेंगे कि अगर ये कह दिया वो कह दिया, सही बात भी है, लेकिन आप फिर भी डीएम को खो ना दें इसके लिए डर रहे हैं और खुद को कंट्रोल कर रहे हैं, उतना ही आप अपने डीएम के अवेकनिंग को डिले कर रहे हैं। तो अपनी नेचुरल फीलिंग को फॉलो करना चाहिए, नेचुरल इंट्यूशन को फॉलो करना चाहिए और बहुत ज़्यादा खुद को कंट्रोल नहीं करना चाहिए। इसीलिए कहा जाता है डीएफ को स्ट्रॉन्ग सेल्फ लव करना चाहिए, क्योंकि अगर आप स्ट्रॉन्ग सेल्फ लव में रहेंगी, अपनी वैल्यू करेंगी, तो अपने आप ही डीएम को उनकी वीकनेसेस पे ट्रिगर होगा, उन उन चीज़ों पे ट्रिगर होगा और अपने आप ही वो उस अकॉर्डिंग ही उनकी जो अवेकनिंग है वो स्मूथ जाएगी।
पर जितना आप खुद को कंट्रोल करेंगे, जितना आप नेचुरल नहीं रहेंगे, उतना ही फिर नेचुरली आपके डीएम की अवेकनिंग डिले होगी, उतना ही वो भी नेचुरल नहीं रह पाएंगे और खुद को कंट्रोल करेंगे और आपको भी कंट्रोल करेंगे फिर, क्योंकि आप जब नेचुरल नहीं रहोगे, सेल्फ लव नहीं करोगे, तो वो आपको ज़्यादा कंट्रोल करने लग जाएंगे क्योंकि आप खुद को कंट्रोल कर रहे हो। सिंपल यहाँ पे ये मिरर हो रहा है। ऐसे केस में भी डीएम बहुत ज़्यादा इग्नोर करते हैं, थोड़ा सा आएंगे और इग्नोर करके चले जाएंगे, क्योंकि आप अपनी इंट्यूशन को, अपने आप को, अपने सेल्फ लव को इग्नोर कर रहे हो, तो वो भी इग्नोर करते हैं और रनर चेजर फेज बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि सेपरेशन पीरियड भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है इस केसेस में। ऐसे केसेस में स्ट्रॉन्ग सेल्फ लव करना चाहिए, Innerwork करके, maditation करके अपने आप को बैलेंस करना चाहिए, अपने सेल्फ इंट्यूशन को सुनना चाहिए और नेचुरली जैसे जर्नी आगे बढ़ रही है, जैसे डीएम का बिहेवियर है, वैसे ही गॉड को सरेंडर करके गॉड पे पूरा फेथ करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। और बार-बार डीएम जो आ रहे हैं, जा रहे हैं, आपको ट्रिगर करके जा रहे हैं, इन सब चीज़ों का भी बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना चाहिए। और जब डीएम जाएं भी आपको छोड़ के, तब भी अपने आप को बैलेंस फील करना चाहिए और मन में ट्रस्ट होना चाहिए कि वो वापस आएंगे। जो भी ये सेपरेशन का टाइम है उन पे कोई काम चल रहा होगा, तब तक मैं भी अपना काम कर लेती हूँ, ऐसा सोचना चाहिए। इग्नोर करने के और भी रीज़न होते हैं। जो फैमिली का लोग बहाना बनाते हैं कि थर्ड पार्टी है, फैमिली है, वो एक्चुअली वो बहाना बनाते हैं, रीज़न वो होता नहीं है। रीज़न होता है उनका खुद का ट्रस्ट इशू, उनका खुद का फियर, उनके अंदर के खुद के जो इश्यूज़ होते हैं, उनका खुद का ईगो इश्यूज़, वो सारे इश्यूज़ होते हैं। बहाना बस उस उन अपने इश्यूज़ को छुपाने के लिए बाहर वो बहाना दे देते हैं। अगर एक डीएम हील हो जाए तो वो इन सारे पैटर्न्स को ब्रेक कर देता है। अगर एक डीएम के अंदर का फियर, ईगो, एंजाइटी, ये सारी चीज़ें, उसका पास्ट ट्रॉमा, ये सारी चीज़ें हील हो जाए तो वो फैमिली को या बाकी सारी चीज़ों को वैल्यू उतना नहीं देता है, या कैसे उन्हें हैंडल करना है, उस उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, ये चीज़ उन्हें समझ आ जाती है। यहाँ पे जो भी DM and DF other other partner से पहले से ही मैरिड हैं, उनके लिए थोड़ा सा सिचुएशन या केस अलग हो जाता है। लेकिन अगर वो भी अंदर से पूरी तरीके से हील हो, वो डीएम पूरी तरीके से अंदर से जब हील हो जाते हैं और डीएफ भी अंदर से पूरी तरीके से हील हो जाती है, तो उनका भी हारमोनियस यूनियन होता है। उनको भी उनकी सिचुएशन में क्या सबसे बेटर है ये समझ में आ जाता है और उन्हें भी अपने आप ही समझ में आ जाता है कि इस सिचुएशन में, जिस भी सिचुएशन में वो हैं, उस सिचुएशन में उनके लिए क्या करना सही है और क्या ईश्वर की गाइडेंस है। इसके अलावा और भी रीजंस हैं जिसकी वजह से डीएम डीएफ को इग्नोर करते हैं या फिर ट्विन फ्लेम जर्नी को इग्नोर करते हैं। एक रीज़न तो ये भी है कि कॉम्प्लिकेशंस ऑफ दिस रिलेशनशिप, इस रिलेशनशिप में इतने कॉम्प्लिकेशंस आते हैं, इतनी प्रॉब्लम्स आती है, इतना ऑन ऑफ रहता है, इतना प्रॉब्लमेटिक सिचुएशंस क्रिएट होते हैं कि इस चीज़ से डीएम कभी-कभी रन करने लगते हैं कि ये रिलेशन तो पीसफुल है ही नहीं, ये रिलेशन तो हारमोनियस है ही नहीं, तो वो छोड़ के भागने की कोशिश करते हैं कि भाई इस रिलेशन में इस लड़की के साथ बहुत कॉम्प्लिकेशन है, इसको इग्नोर करके चले जाओ और हमको शांति मिल जाएगी। बट ऐसा नहीं होता। बिना हील हुए ये जर्नी जिस तरीके से आपका पीछा नहीं छोड़ती, इस तरीके से उनका भी पीछा नहीं छोड़ती। इग्नोर करने का नेक्स्ट रीज़न है उनका बहुत ज़्यादा मटेरियलिस्टिक माइंड, और अगर डीएफ उनको बहुत ज़्यादा चेस कर रही है, बहुत ज़्यादा उनके लिए डेस्परेट है, तो उनका ये सोचना कि इसको मुझसे कुछ चाहिए, उनको लगता है कि डीएफ को उनसे कुछ चाहिए। शुरू शुरू में ऐसा लगता है, जब तक उनकी अवेकनिंग नहीं हुई होती, जब तक उनको उतना आइडिया नहीं होता, तब तक उनको लगता है कि ये लड़की इतना डेस्परेट क्यों है, इसको कुछ चाहिए मुझसे, इसका कुछ मतलब होगा। तो शुरू शुरू में जब वो डिस्टॉर्टेड, काफ़ी ज़्यादा डिस्टॉर्टेड एनर्जी में होते हैं, तो उनका ईगो बहुत ज़्यादा हाई होता जाता है। जितना डीएफ चेस करती जाती है उतना ही उनका ईगो बढ़ता जाता है। और जब उनकी अवेकनिंग हो जाती है, थोड़ा सा डीएफ के लव का रियलाइजेशन हो जाता है, इस जर्नी में वो नहीं भाग सकती, इन सब चीज़ों का जब रियलाइजेशन हो जाता है, तब वो क्यों इग्नोर करते हैं? तब इग्नोर करते हैं ट्रस्ट इशू की वजह से। उनको खुद के ऊपर ही ट्रस्ट नहीं हो रहा होता कि इतनी टफ जर्नी है या ऐसे सिचुएशंस हैं, क्या उसको वो ओवरकम करके इस जर्नी में यूनियन अचीव कर पाएंगे, क्या इस जर्नी के जो इतने सारे प्रॉब्लम्स हैं, कॉम्प्लिकेशंस हैं, क्या उसको वो सॉल्व कर पाएंगे। तो ये बहुत बड़ा फियर आ जाता है उनके सामने, जिसकी वजह से वो कभी-कभी बहुत ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक स्टक हो जाते हैं, या फिर डीएफ को बहुत ज़्यादा समझाने लगते हैं, अपने आप को अपनी चीज़ों में इन्वॉल्व करने लगते हैं, इग्नोरेंस बढ़ जाता है, या फिर साथ तो रहते हैं लेकिन कमिट नहीं कर रहे होते हैं। लेकिन डोंट वरी, ये इशू भी धीरे-धीरे यूनिवर्स ट्रिगर कर रहे होते हैं, मिरर कर रहे होते हैं, उनके लाइफ के लेसन्स उन्हें दे रहे होते हैं, तो ये इशू भी धीरे-धीरे सॉल्व हो जाता है। तो okay my dear friends, hope कि इस वीडियो से आपको डीएम को समझने में थोड़ी बहुत हेल्प हुई हो, और, और आप डीएफ्स को कैसे हील होना है, क्या Innerwork करना है, इससे रिलेटेड तो वीडियो आते ही रहते हैं। तो आगे की गाइडेंस नेक्स्ट वीडियो में। Okay friends, God bless you all. ओम नमः शिवाय, ओम साई।